मिठाई के खाली डब्बे बिल्कुल भी मत फेंके, वरना फिर आप लोग डब्बा डब्बा ढूंढते फिरेंगे, क्योंकि आज मैं आपके साथ इतनी ज़बरदस्ती tips and tricks share करूँगी कि आज के बाद इन मिठाई के डब्बों को आप कभी भी नहीं फेंकेंगे, क्योंकि इतनी कमाल की टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी जिसे देखने के बाद आपके बिल्कुल होश उड़ जाएंगे। तो आपने करना कि वीडियो को एंड तक कंप्लीट वॉच करना है, क्योंकि आज की वीडियो से आपको भरपूर फ़ायदा होने वाला है। प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और फर्स्ट क्लास होंगे। तो अगर आपको आज की वीडियो से कुछ भी अच्छा सीखने को मिले तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलते जनाब टिप नंबर वन को स्टार्ट करते हैं। तो टिप नंबर वन जो है वो इतनी कमाल की और इतनी ज़बरदस्त है। अक्सर क्या होता है, हम लोग प्रेस कर लेते हैं तो हमारी जो इस्त्री होती है इस तरीके से पड़ी होती है और ऐसा लगता है कि पूरा घर ही बिखरा हुआ है। तो इसके लिए मैं आपको दूंगी ऐसी ज़बरदस्त टिप। तो आप लोगों ने करना क्या है, इस्त्री की जो भी तार होती है ना, इसे अपने हाथ के ऊपर फोल्ड कर लेना है। जिस तरीके से मैं आपको करके दिखा रही हूँ, तो बहुत ही आसान और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके है। तो बस आप लोगों ने करना क्या है, इस तार को गोल गोल घुमाते जाएं और फिर कमाल देखते जाएं। तो बस इसके बाद आप लोगों ने करना क्या है, हमारे घरों में अक्सर कैचर पड़े होते हैं फालतू, जो कि हम लोग यूज़ नहीं करते, तो आप चाहें तो इसके ऊपर कैचर भी लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये कैचर है तो मैं इसे लगा दूंगी क्योंकि मैं ये यूज़ में नहीं ला रही। तो अगर आपके पास कोई भी कैचर ना हो तो फिर आप लोग क्या कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्ती और बहुत ही कमाल का आइडिया बताती हूँ। आप लोगों ने करना है कि जब भी आप लोग कपड़े धोते हैं तो इस तरह की क्लॉथ पिन्स का इस्तेमाल करते हैं, तो उसके बाद ये पड़ी होती हैं। तो बस आपने करना क्या है, क्लॉथ पिन लेनी है और इस तार के ऊपर इस तरीके से लगा लेनी है। तो ये जो तरीका है ना बहुत ही आसान और बहुत ही कमाल का है। तो इस तरीके से आप अपनी इस्त्री को संभाल के रख सकते हैं और जब भी आपको टाइम पे इस्त्री चाहिए होगी फटाफट से निकालें और यूज़ कर लें और दोबारा से इसके ऊपर क्लॉथ पिन लगा के रख लें। तो है ना बहुत ही कमाल की टिप। तो सेकंड टिप जो है इससे ज़्यादा शानदार है। तो आज मैं आपको इन मिठाई के डब्बों से ऐसे ऐसे जुगाड़ बताने वाली हूँ ना, जिसे देखने के बाद आप कभी भी इन मिठाई के डब्बों को उठा के नहीं फेंकेंगे। तो जब भी हमारे घरों पे मिठाई आती है तो हम लोग क्या करते हैं, मिठाई को खा के डब्बे वब्बों को उठा के डस्टबिन में डाल देते हैं। लेकिन आप लोगों ने करना क्या है, ये गलती कभी भी नहीं करनी। मिठाई के डब्बे लेने और गीले कपड़े के साथ सबसे पहले इसे वॉश कर लें, उसके बाद ड्राई कपड़े के साथ भी आप इसे अच्छे तरीके से साफ़ कर लें। उसके बाद जो हमारे डब्बे होंगे ना बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे। तो इसका इस्तेमाल आप लोगों ने किस लिए करना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो अक्सर हम लोगों को घर में मिठाई बनानी होती है, जैसे कि मोहन थाल हो गया, यहाँ पे बेसन की बर्फ़ी हो गई, इस तरह की बहुत सारे स्वीट डिशेस जो होती है ना हमें बनानी होती है, जिन्हें सेट करने के लिए हमारे घर में कोई भी मोल्ड वगैरह नहीं होता, कोई भी डब्बा नहीं होता जिसके अंदर हम लोग मिठाई को सेट कर पाएँ। तो आप लोगों ने करना है कि कोई भी ग्रीसिंग ब्रश ले लें और इसके साथ आप लोगों ने करना क्या है, इस मिठाई वाले डब्बे को ऑयल से ग्रीस करने के बाद जो भी आपने मटीरियल बनाया है वो इसके अंदर डाल दें और जो भी आपको मिठाई की शेप बनानी है आप दे सकते हैं। इस तरीके से विदाउट किसी मोल्ड के भी आप लोग अपनी मिठाई को इस तरीके से बना सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। तो आप लोगों को मार्केट से बहुत ही महंगे महंगे मोल्ड खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल फ्री में ही आपकी मिठाई जो होगी सेट हो जाएगी। तो चाहे तो बेसन की बर्फ़ी बना लें या फिर मिल्क बर्फ़ी बना लें, जो मर्ज़ी सेट करना है इसके अंदर बहुत ही आराम से आपकी सेट हो जाएगी। तो है ना बहुत ही कमाल की टिप। तो चलते जनाब टिप नंबर थर्ड की तरफ।
तो मिठाई के डब्बे का एक ऐसा जुगाड़ बताने जा रही हूँ जिससे आपका बहुत ही कीमती टाइम जो होगा वो बच जाएगा। तो आप लोगों ने करना है कि अक्सर घरों में लड़कियां जो होती हैं सिलाई वगैरह करती हैं तो इस तरह के धागों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करती हैं, लेकिन जब भी उन्हें कोई रंग बिरंगी धागा इसमें से चाहिए होता है वो वक्त के टाइम पे कभी भी नहीं मिलता मैचिंग का। तो आप लोग क्या करते हैं, इसे इस तरीके से उठा के रख देते हैं। लेकिन नलकियों को संभाल के रखने का एक बहुत ही कमाल का और बहुत ही ज़बरदस्त तरीका है कि आप लोगों ने करना है कि मिठाई का डब्बा लेना है और जितने मर्ज़ी आपके पास धागे हैं वो सारे के सारे इसके अंदर डाल के इस तरीके से बंद करके रख दें। और जब भी आपको सिलाई करनी हो तो इस धागे के डब्बे को खोल के रख दें और जो भी धागा आपको इसमें से निकालना हो तो फटाफट से निकाल लें। तो है ना ये भी बहुत ही कमाल का जुगाड़। तो इस तरीके से आपने बहुत ही कीमती टाइम को बचा सकते हैं। तो चलते जनाब टिप नंबर फोर की तरफ। टिप नंबर फोर जो है ना मेरे इस शॉपर के हवाले से अक्सर हमारे घरों में शॉपरों का तो ढेर लगा हुआ होता है, लेकिन जब हमें शॉपर चाहिए होती तब हमारे घर पे एक शॉपर भी हमें नहीं मिलती, क्योंकि ये कभी उधर गुम हो जाती, कभी कहीं गुम हो जाती है। तो इसके लिए भी मैं आपको बहुत ही कमाल का जुगाड़ बताने वाली हूँ। तो आप लोगों ने करना क्या है, इस तरह की जितनी भी शॉपरें आपके पास पड़ी हैं इन सारों को सारों संभाल के रख लेना है। और उसके बाद आपने करना क्या लेना है मिठाई का डब्बा जो कि है मेरे पास यहाँ पे। तो आप लोगों ने करना है कि इस तरीके से सारी के सारे शॉपरों को सेट करके इस मिठाई के डब्बे के अंदर डाल देना है। तो सिंपली आप लोगों ने करना है कि मिठाई का डब्बा जो है ना इसे ऊपर से थोड़ा सा कट कर लेना है छुरी की हेल्प से। इस तरीके से फटाफट से जो डब्बा होगा ना वो हमारा कट जाएगा। तो यहाँ पे हमारा बहुत ही ज़बरदस्त सा Organiser बन के तैयार हो जाएगा जो कि बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट है। तो जब भी आपको शॉपर वगैरह लेनी हो तो इस तरीके से बिल्कुल जिस तरीके से हम लोग टिश्यू निकालते हैं वैसे निकाल सकते हैं। अगर आप लोगों के घर में टिश्यू बॉक्स पड़े हुए हैं तो आप उसके अंदर भी शॉपरों को डाल के रख सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास टिश्यू बॉक्स नहीं है तो आप इस तरीके से मिठाई के डब्बे का जुगाड़ बना के भी रख सकते हैं। तो बहुत ही आसानी से आपको जितनी मर्ज़ी शॉपरें चाहिए होंगी इसके अंदर डालें और फटाफट से निकाल लें। तो उम्मीद करती हूँ कि ये टिप भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो है ना बहुत ही कमाल का आइडिया। तो आपने भी इस टिप को लाजमी ट्राई करना है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये टिप आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो चलते जनाब टिप नंबर फाइव की तरफ। टिप नंबर फाइव जो है मेरी मेडिसिन के हवाले से अक्सर होता है कि हम लोग गोलियाँ मंगवाते हैं, बहुत ज़्यादा कुछ गोलियाँ खा लेते हैं और कुछ गोलियाँ बच जाती हैं, जो कि हमारी जो होती है वक्त के टाइम हमें कभी भी नहीं मिलती। अक्सर घरों में फर्स्ट एड बॉक्स जो होता है नहीं होता। तो आप लोगों ने करना है कि जो इक्का दुक्का गोलियाँ बच जाती है, जो थोड़ी सी गोलियाँ बच जाती हैं, उन्हें आप लोगों ने करना है कि इस मिठाई के डब्बे के अंदर डाल के संभाल के रख लेना है। और जब भी आपको मेडिसिन की ज़रूरत हो तो फटाफट से आप निकालें और इसे यूज़ कर लें और आपकी एक गोली भी जो होगी वो ज़ाया नहीं होगी। तो चलते जनाब टिप नंबर सिक्स की तरफ। तो जनाब अक्सर क्या होता है हमारे घर में गेस्ट आते हैं या फिर हम लोगों को सालन वगैरह डालना होता है इस बाउल में, तो चम्मच जो होता है ना सालन के अंदर डूब जाता है और सारा का सारा गंदा हो जाता है। तो इसके लिए मैं आपको बताऊंगी इतनी कमाल की टिप। तो आप लोगों ने करना कि इस तरह के जो क्लॉथ पिन्स होते हैं हमारे घर में पड़े होते हैं, तो आप लोगों ने करना है कि इस क्लॉथ पिन के साथ अपने काम को बहुत ज़्यादा आसान बनाना है। तो इस तरीके से चम्मच के ऊपर क्लॉथ पिन को लगाएं और आपका चम्मच जो होगा बिल्कुल भी डूबेगा नहीं इस तरीके से सालन के अंदर। तो बस इस तरीके से आप लोगों ने करना है कि जब भी सालन के अंदर चम्मच डालना है इस क्लॉथ पिन को लगा के रख दें और आपका चम्मच जो होगा सालन के अंदर तैरेगा भी नहीं और आपके हाथ जो होंगे वो गंदे भी नहीं होंगे। चलते जनाब टिप नंबर सेवन की तरफ।
तो अक्सर छोटे बच्चे जो होते हैं उनके कैचे वगैरह होते हैं, पोनियाँ होती हैं छोटी छोटी जो अक्सर जो होती है गुम हो जाती हैं। तो इसके लिए हमारे पास कोई डब्बा वगैरह भी नहीं होता जिसके अंदर हमें संभाल के रखते हैं। और अक्सर इस तरह की क्लॉथ पिंस होती हैं, जब हम लोग कपड़े धोते हैं तब हमें एक भी नहीं मिलती। तो आप लोगों ने करना है कि इस मिठाई के डब्बे के अंदर संभाल के इसे रख देना है और जब भी आप लोगों ने कपड़े धोने हो फटाफट से इस बॉक्स को निकालें और सारे के सारे क्लॉथ पिंस को निकाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वीडियो को देखते देखते यहाँ तक आ ही गए हैं तो इसका मतलब है कि वीडियो तो आपको पसंद आ रही है। तो आपने करना क्या है, वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना। और अक्सर बच्चों की जो चुनी मुनी सी पोनियाँ होती हैं, कैचर्स होते हैं जो हमें नहीं मिलते हैं, वो भी आप इसे संभाल के रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये टिप भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। चलते जनाब टिप नंबर एट की तरफ। तो आप लोग इन छोटी मोटी टिप्स को फॉलो करके अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं और अपना बहुत ही कीमती टाइम को बचा भी सकते हैं। तो अक्सर हमारे घरों में टूथपेस्ट होती है या फिर कोई मेडिसिन होती है जो कि घर में बच जाती है, इस तरह की ट्यूब्स वगैरह जो होती है ना इसमें रह जाती हैं, तो इन्हें आप लोग किस तरीके से निकाल सकते हैं, वक्त के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए भी मैं आपको दूंगी बहुत ही कमाल की टिप। तो आप लोगों ने करना है कि सारे के सारे ट्यूब को ऊपर कर लें और उसके बाद आपने इसके ऊपर लगानी है क्लॉथ पिन, जो कि हम सबके घरों में ही पड़ी होती है, लेकिन आप लोग इसके फ़ायदों को जानते ही नहीं हैं। तो इस तरीके से लगा के रख लें और बार बार आपको ट्यूब को ऊपर लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और फटाफट से निकाल के आप इसे यूज़ भी कर लेंगे। तो इस तरीके से आप लोग अपनी बची हुई ट्यूब्स वगैरह को बहुत ही आसानी के साथ यूज़ कर सकते हैं और इसे आपको बार बार ऊपर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और निकालते वक्त आपको बहुत ज़्यादा टेंशन भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलते जनाब टिप नंबर नाइन की तरफ। तो टिप नंबर नाइन जो है बहुत ही कमाल की। अक्सर होता है कि टिश्यू बॉक्स जो होते हैं ख़त्म हो जाते हैं, हमें अर्जेंटली टिश्यू भी चाहिए होते हैं। तो इस तरह के पैकेट्स जो होते हैं हम टिश्यू के मंगा लेते हैं, लेकिन टिश्यू जो होते हैं गुम जाते हैं। तो आप लोगों ने करना है कि जितने भी टिश्यूज़ आपके पास होंगे ये सारे के सारे मिठाई के डब्बे के अंदर ट्रांसफ़र करके इसे रख देना है और जब भी आपको टिश्यू को इस्तेमाल करना हो और इन्हें निकाल के फटाफट से यूज़ कर लें। तो है ना बहुत ही कमाल के बहुत ही ज़बरदस्त टिप। इस तरीके से आपका एक टिश्यू भी जो होगा ना वो घूमेगा नहीं और वक्त पे आपको मिल भी जाएगा। तो इन छोटी छोटी टिप्स को फॉलो करके आप अपनी ज़िंदगी को आसान बना सकते हैं। अपना बहुत सारा कीमती टाइम जो होता है ना, जो आजकल किसी के पास होता ही नहीं है, उसे बचा भी सकते हैं। तो है ना बहुत ही शानदार टिप। तो उम्मीद करती हूँ कि ये सारी की सारी टिप्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो अगर आपको आज की वीडियो से कुछ भी अच्छा सीखने को मिला हो, एक भी टिप पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि आपको इस तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। तो चलती हूँ जनाब, फिर लौट कर आऊँगी इसी तरह की बहुत ही यूनिक आइडियाज़ के साथ। Thank you for watching my video. Take care.